नमस्ते दोस्तों तो जब भी आता है अचार का नाम हमारे जहन में घूमता है नानी का हाथों का स्वाद, दादी के हाथों का स्वाद, मम्मी के हाथों का स्वाद। तो हाजिर है दोस्तों मेरी मम्मी के हाथों के अचार की रेसिपी। आप भी इस तरीके से ट्राई करिए और मुझे यकीन है कि आपको ज़रूर पसंद आएगा, जिसके लिए मम्मी ने दो किलो आम को लेके आया था, उसको धुल कर सूती कपड़े से सुखा लिया था। उसके बाद उन्होंने इस अचार के अंदर हल्दी नमक लगा के तीन से चार घंटे के लिए छोड़ दिया था। आम ने दोस्तों कम से कम आधा लीटर के करीब मॉइस्चर अपना रिलीज़ कर दिया। उसके बाद मम्मी ने इसको तीन से चार घंटे के लिए धूप में डाल दिया। ये देखिए, और साथ ही में इन्होंने एक पहिया मिर्ची ले रखी थी, इसको भी धूप में सुखा दिया है दोस्तों। ये देखिए, तीन से चार घंटे के बाद मम्मी ने इसे निकाल लिया है। ज़्यादा छोड़ेंगे तो मम्मी कह रही थी इसकी साइज़ छोटी हो जाती है, प्लस इसका कलर भी चेंज हो जाता है। इतना सुखाना है कि इसका मॉइस्चर हट जाए। अब इसके लिए मम्मी ने लिया है सौ ग्राम सरसों, एक चम्मच के करीब मंगरेल या फिर कलौंजी, दो चम्मच मेथी, दो चम्मच सौंफ, तीन, दो चम्मच धनिया, तीस ग्राम है ये राई। धनिया आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं। और टू फिफ्टी ग्राम्स मिर्ची जिसका हमने जार में पाउडर बना लिया था, और दो स्पून जीरा है इसके अंदर। और साथ ही में हमने इसके अंदर डाला है ढाई सौ ग्राम के करीब लहसुन छील, छीला हुआ। इसका अलग ही टेस्ट डाल आता है दोस्तों। अब आया जी इसका रोस्ट करने की बारी, जिस, जिसके लिए सबसे पहले पैन को रख के हमने सरसों को ड्राई रोस्ट कर लेना है, क्योंकि सरसों थोड़ा ज़्यादा टाइम लेता है एज़ कंपेरिजन टू राई। अगर एक साथ डाल देंगे तो राई ज़्यादा पक जाएगी या फिर जल जाएगी। ये देखिए, ये हो गया है। इसको निकालने के बाद राई डाला है। ये तीन से चार सेकेंड ही लेती है। इसको रोस्ट कर लेंगे हम लोग। जैसे चटकने लग जाए तुरंत इसको हम लोग नीचे उतार देंगे। उसके बाद हमने सारे जीरा, मेथी, सौंफ और धनिया को भी तीन चौदह से पंद्रह सेकंड के लिए पैन में रोस्ट कर लेना है। इतना करना है कि ये गर्म हो जाए। अगर आप ज़्यादा कर देंगे तो इसका टेस्ट चेंज हो जाएगा, प्लस कड़वाहट आ जाएगी मेथी और सौंफ की। ये देखिए दोस्तों, इसके बाद तुरंत इसे थाली में निकाल के थोड़ा सा फैला लेना है, नहीं तो गैस ऑफ होने के बाद भी इसका कुकिंग प्रोसीजर जारी रहता है। कलौंजी क्या है, ये तीन से चार सेकंड बस। कलौंजी को छोड़ के सारे मसाले को हम लोग दरदरा सा पाउडर बना लेंगे, बिल्कुल इस तरीके से, बिल्कुल फाइन पेस्ट नहीं करना है। और साथ ही में थोड़े से लहसुन को मम्मी ने क्रश कर लिया है। अब एक कढ़ाई में डाला है 250 ग्राम्स सरसों का तेल, उसके अंदर डाल दिया ये हींग। जैसे ही तेल धुआँ छोड़ दे उसके बाद गैस ऑफ करके इसको ठंडा कर लेना है, गुनगुना कर लेना है। और अब इन सारे चीज़ को लेके हम लोग आ गए हैं दूसरे रूम में। ये देखिए मेरी परछाई आ रही है इस तेल के अंदर। और अचार बनाते समय दोस्तों सफाई का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है।
ये देखिए सारा चीज़ आ चुका है। मम्मी ने डाला है सबसे पहले तेल के अंदर क्रश किया हुआ लहसुन। जब ये दो पक जाता है दोस्तों, लहसुन अचार जब पक जाता है दस दिन पंद्रह दिन बाद तो इस लहसुन का अलग ही स्वाद आता है। ये गया इसके अंदर लाल मिर्च भी डाल दिए, खड़ी वाले लहसुन भी डाल दिए मम्मी ने। एक तरीके से हम लोग आम का अचार नहीं, आम और लहसुन दोनों का अचार बना रहे हैं। <laughs> एक चीज़ के साथ एक पंथ दो काज हो गया हमारा। साथ में हमने डाल दिया है ये सारे सूखे मसाले। दोस्तों कलौंजी को हमें जार में नहीं डालना है। तीन चम्मच के करीब मम्मी ने नमक डाला है। याद रखिए दोस्तों, आपने आम को जब हमने हल्दी नमक लगाया तो उस टाइम इसके अंदर ऑलरेडी नमक है। अब ये सारे आम को हमने डाल दिया है। ये देखिए आम सारे सूखे हुए हैं। थोड़ा भी मॉइस्चर नहीं रहना चाहिए, नहीं तो आम ख़राब, अचार ख़राब हो सकता है। आप चाहिए तो विनेगर है तो डालिए, नहीं तो कोई नीड नहीं है। अगर आपने आम को सफाई से रखा है और सूखे चम्मच का यूज़ किया है निकालते टाइम और प्रॉपर क्वांटिटी में आपने तेल डाला हुआ है तो अचार आराम से आप एक साल तक स्टोर कर सकते हैं। और आप कोशिश करिए कि इसको स्टोर करने के लिए किसी जार का मतलब किसी चीनी मिट्टी के बर्तन का यूज़ करें या फिर कांच का बर्तन। हमारे पास अभी वो खाली था नहीं तो हमने इसी के अंदर डाल दिया है, क्योंकि ये कम अचार है, कम क्वांटिटी का, हमें यकीन है कि हम इसे दो से तीन महीने के अंदर ख़त्म कर देंगे, क्योंकि ये बहुत लाजवाब होता है दोस्तों। फिर मम्मी ने इसको दो से तीन घंटे के लिए धूप में डाल दिया था, तब तक उन्होंने एक तेल को गरम करके और ठंडा होने के लिए रख दिया था। ये देखिए दोस्तों, तेल ठंडा हो चुका था। इसके बाद मम्मी ने इसको भर के और स्ट्रिक्ट वार्निंग दी कि दस दिन पहले, दस दिन से पहले इसको कोई खोलेगा नहीं, उसके बाद तब तक अचार ये पक जाता है और खाने में बिल्कुल लाजवाब टेस्ट देता है। दोस्तों खाइए और इन्जॉय करिए। Bye bye.